हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Ajju education live YouTube channel पर। जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में दबा लीजिए बेल आइकन का बटन, जिससे कि आने वाले वीडियो के बारे में आप सभी को पता चले उसके सबसे पहले। चलिए शुरुआत करते हैं हम। आज ELECTRICIAN THEORY का MOST IMPORTANT TEST है एक सौ सत्रह नंबर, जो कि सभी के सभी MOST IMPORTANT QUESTION है, बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। जिसने भी अभी तक पिछले टेस्ट नहीं देखे देख सकते हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया, वहां से आप उनको देख सकते हैं। एक सौ सोलह टेस्ट मौजूद है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following steps is taken in order reduce corona losses in A C transmission lines। यानी जो एसी की TRANSMISSION प्रणाली होती है उसमें कोरोना हानि को कम करने के लिए निम्न में से कौन से उपाय किए जाते हैं। अगर किसी को पता है फटाफट कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता दीजिए। यानी कंडक्टरों के बीच की दूरी को बढ़ा दिया जाता है, या लोड को बढ़ाया जाता है, या कंडक्टरों के बीच की दूरी को कम किया जाता है, या लोड कम किया जाता है। तो बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा A, the gap between the conductor is increased, यानी कंडक्टरों के जो बीच की जो दूरी होती है उसको बढ़ा दिया जाता है। इसके बारे में थोड़ा सुन लीजिए। यानी एसी TRANSMISSION प्रणाली में कोरोना हानि को कम करने के लिए कंडक्टरों के बीच की दूरी को बढ़ाया जाता है, परंतु इसके लिए लंबी क्रॉस आर्म्स की आवश्यकता होती है, जिससे कि क्रॉस आर्म्स जो आलंब होता है वो दोनों की कीमत बढ़ती है हमेशा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दो नंबर। अब बात आती है corona loss is minimum in, यानी कोरोना हानि निम्न में न्यूनतम होती है, किसमें कम होती है? एक ध्रुवीय H D sorry H V D C line में, या द्विध्रुवीय एच वी सी लाइन में, या एक ध्रुवीय तथा द्विध्रुवीय दोनों H V D C line में, या E H V A C लाइनों में, मतलब एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज वाली। तो बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा। कोरोना हानि निम्न में न्यूनतम होती है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, एक ध्रुवीय H V D C line में। यह एसी लाइन की अपेक्षा कम होता है, आपको ध्यान रखना है थोड़ा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है तीन नंबर, यदि संचरण लाइन की दिशा बदलनी हो तो किस प्रकार के विद्युत रोधक का प्रयोग किया जाता है? What type of insulator will be see if the direction of the transmission line is to be changed? Pin type, suspension type, या साइकिल टाइप।
तो बताइए कौन सा राइट आंसर होगा इसका? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, स्ट्रेन टाइप, यानी विकृति कोटि हम जिसको हिंदी में बोल सकते हैं। TRANSMISSION लाइन की दिशा बदलने के लिए स्ट्रेन टाइप इंसुलेटर का प्रयोग किया जाता है। और स्ट्रेन टाइप इंसुलेटर का प्रयोग जहां तनाव को बढ़ाना हो तथा जहां डेड एंड ऑफ लाइन हो, जहां कॉर्नर तथा शेप कर्व हो, जबकि शेकल इंसुलेटर का प्रयोग लो वोल्टेज लाइन यानी जो ग्यारह हज़ार वोल्टेज की या ग्यारह किलो वोल्ट जिसको हम बोलते हैं उसमें स्ट्रेन इंसुलेटर की भांति किया जाता है। पिन टाइप इंसुलेटर का प्रयोग सिंगल स्टेप में ग्यारह किलो वोल्ट की लाइन में, ये आपको नोट करना है सिंगल स्टेप में, जबकि मल्टी पार्ट में पचास किलो वोल्ट लाइन के लिए प्रयोग किया जाता है। समझे आ गया आप सभी को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है चार नंबर। अब बात आती है फेरांटी प्रभाव देखा जाता है डी सी लाइनों में, ए सी लाइनों में, टेलीफोन लाइनों में या नेटवर्क लाइनों में। फेरांटी प्रभाव कहाँ पे देखा जाता है यानी कौन सी लाइनों में होता है ये आपको बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी ए सी लाइनों में होता है। जब सेंडिंग एंड का वोल्टेज रिसीविंग एंड के वोल्टेज से कम हो जाता है तो उसे फेरांटी इफेक्ट बोलते हैं। इससे यह पता चलता है कि TRANSMISSION लाइन में ज्यादा कैपेसिटिव इफेक्ट है। समझे आगे होगा आप सभी को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पांच नंबर। अब बात आती है खुले परिपथ या हल्के ढंग से भरी हुई रेखा के अभिग्राही सिरे पर वोल्टेज में वृद्धि होने की परिघटना को क्या कहा जाता है? फेरांटी प्रभाव, स्किन प्रभाव जिसको स्किन इफेक्ट बोला जाता है, या इंडक्शन जिसको प्रेरण बोलते हैं, या नन ऑफ अबव, इसमें से कोई नहीं। बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा। जब the phenomenon of rise in voltage at the receiving end of the open circuited और lightly loaded line is called the. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा फेरांटी इफेक्ट होता है इसका भी राइट आंसर। यानी खुले परिपथ, नो लोडेड या लाइटली लोडेड लंबी संचरण लाइनों में अभिग्राही सिरे का जो वोल्टेज प्रेषण सिरे के वोल्टेज से अधिक हो जाता है, इस प्रभाव को फेरांटी प्रभाव बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है छह नंबर। यदि शंट कैपेसिटेंस कम कर दिया जाता है तो किसी इंसुलेटर की स्ट्रिंग जो दक्षता होती है वो बढ़ती है या घटती है या नियमन रहती है जिसको कांस्टेंट बोलते हैं, या शंट कैपेसिटेंस से स्वतंत्र रहती है। यदि शंट कैपेसिटेंस कम कर दिया जाता है तो किसी इंसुलेटर की जो स्ट्रिंग दक्षता होती है उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो वो हमेशा बढ़ेगी, इंक्रीज होगी। यदि शंट कैपेसिटेंस की वैल्यू कम कर दिया जाए और स्ट्रिंग जो एफिशिएंसी होती है वो बढ़ जाएगी, क्योंकि शंट कैपेसिटेंस की वजह से स्ट्रिंग एफिशिएंसी हमेशा खराब होती है, ये भी नोट कर लेना।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सात नंबर। अब बात आती है सुचालक से होकर प्रवाहित होने वाली अपरिवर्ती विद्युत धारा समान रूप से वितरित नहीं होती है, इसके बजाय इसकी प्रवृत्ति सुचालक की सतह के निकट संकेंद्रित होने की होती है। इस परिघटना को क्या कहा जाता है? स्किन इफेक्ट, एडी करंट जिसको भंवर धारा बोला जाता है, या हिस्टेरिसिस करंट जिसको शैथिल्य हानियां बोलते हैं, या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा स्किन इफेक्ट। यानी स्किन इफेक्ट में धारा चालक के अनुप्रस्थ जो काट क्षेत्रफल होता है उसमें समान रूप से वितरित न होकर ऊपरी स्तर से होकर बहती है हमेशा करंट, और अतः चालक का जो प्रभावी प्रतिरोध है वो बढ़ा हुआ प्रतीत होता है। यह केवल ए सी में ही होता है, डी सी में नहीं होता। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आठ नंबर, प्रत्यावर्ती धारा का प्रेषण अत्यधिक उच्च वोल्टता पर किया जाता है, चोरी के खिलाफ रक्षा के लिए, संचरण हानि को कम करने के लिए, या उत्पादन की लागत को कम करने के लिए, प्रणाली को विश्वसनीय बनाने के लिए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम से पूछा गया है, ये BMRC में आया हुआ है। प्रत्यावर्ती धारा का प्रेषण अत्यधिक उच्च वोल्टेज पर किया जाता है, तो इसका क्या कारण होता है दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा B, to minimise transmission losses, संचरण हानि को कम करने के लिए। यानी प्रत्यावर्ती धारा का जो TRANSMISSION होता है वो हाई वोल्टेज पर करने से TRANSMISSION लाइन का लॉसेस कम हो जाता है, क्योंकि वोल्टेज बढ़ने से धारा कम होती है। ये आपने सुना होगा जब आपने I T I की थी तो, जिससे कि आई स्क्वायर आर लॉसेस कम हो जाता है। इसके साथ ही अन्य लाभ भी हैं, कंडक्टर का भार कम हो जाता है, वोल्टेज ड्रॉप कम हो जाता है, वोल्टेज रेगुलेशन अच्छा होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है नौ नंबर। अब बात आती है एक चालक प्रति फेज की तुलना में सामूहिक चालक विद्युत लाइन का प्रेरकता खाली स्थान होगा, तुलना नहीं की जा सकती, या अधिक होगा या कम होगा या बराबर होगा। बताइए इसका कौन सा राइट आंसर होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कम होगा। एक चालक प्रति फेज की तुलना में सामूहिक चालक विद्युत लाइन के प्रेरकता कम होगा तथा यह एक चालक प्रति फेज की तुलना में बंडल चालक विद्युत लाइन की धारिता अधिक होती है। इसमें या इससे इसमें अधिक चार्जिंग धाराएं होगी जो पावर फैक्टर को सुधारने में मदद करती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दस नंबर, यदि एक पारेषण रेखा में कोरोना हानि जीरो पॉइंट छह किलो वाट है तब समान वोल्टेज की विद्युत लाइन के लिए डीसी कोरोना हानि का लगभग मान क्या होगा? अठारह सौ वाट, एक पॉइंट दो kilo watt, zero point दो किलो वाट, जीरो पॉइंट तीन किलो वाट। बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसको निकालने के लिए डीसी कोरोना हानि बराबर एक सूत्र होता है एक बटा तीन इंटू एसी कोरोना लॉसेस। तो कोरोना लॉसेस हमें क्या दे रखा है, जीरो पॉइंट छः, तो एक बटा तीन इंटू जीरो पॉइंट छः, इसको मल्टीपल कर दीजिए, इसका आंसर आएगा जीरो पॉइंट दो किलो वाट, मतलब सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ग्यारह नंबर। अब बात आती है कोरोना हानि के साथ बढ़ती है आपूर्ति आवृत्ति तथा चालक के आकार में वृद्धि, या आपूर्ति आवृत्ति में वृद्धि तथा चालक के आकार में कमी, या आपूर्ति आवृत्ति तथा चालक के साइज में कमी, या आपूर्ति आवृत्ति में कमी तथा चालक के आकार में वृद्धि। बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा, यानी जो कोरोना हानि होती है वो किसके साथ या कैसे बढ़ती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा B, increase in supply frequency and reduction in conductor size. Corona हानि आपूर्ति आवृत्ति में वृद्धि तथा चालक के साइज में कमी के साथ बढ़ती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है बारह नंबर। अब बात आती है the good effect of corona on overhead lines is to. Overhead लाइनों में कोरोना का अच्छा प्रभाव खालिस्तान के लिए होता है, यानी धारावहन क्षमता बढ़ाने के लिए, या विद्युत गणक जिसको पावर फैक्टर बोलते हैं, पावर फैक्टर को बढ़ाने के लिए, या रेडियो के जो व्यक्तिकरण हो, होता है उसको घटाने के लिए, या सर्ज फ्रंट्स होता है उसका झुकाव कम करने के लिए। बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा। ओवरहेड लाइनों में कोरोना का अच्छा प्रभाव किसके लिए होता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा, reduce steepness of surge fronts, यानी प्रोत्कर्ष रूप का झुकाव कम करने के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है तेरह नंबर। अब बात आती है लघु पारेषण लाइन के विश्लेषण में निम्नलिखित में से किसे नजरअंदाज किया जाता है? शंट प्रवेश्यता को, पावर हानियों को, या श्रेणी प्रतिबाधा को, या शक्ति गुणक को, जिसको पावर फैक्टर बोलते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लघु पारेषण लाइन के विश्लेषण में निम्नलिखित में से किसे नजरअंदाज किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, शंट एडमिटेंस, यानी शंट प्रवेश्यता जिसको हम बोलते हैं, यानी अस्सी किलोमीटर से जो कम की लंबाई वाली TRANSMISSION लाइनें होती हैं, अस्सी किलोमीटर से कम की जो लेंथ की लाइनें होती है उनको आमतौर पर लघु पारेषण लाइन बोला जाता है। और शॉर्ट लाइन के लिए इस प्रकार की लाइन का शंट कैपेसिटेंस निग्लेक्ट किया जाता है। और अन्य पैरामीटरों जैसे विद्युत प्रतिरोध और इन शॉर्ट लाइनों के प्रेरक जिसको लंप्ड होते हैं वो कैपेसिटेंस के कारण लाइनों में ऋणात्मक प्रतिघात की उत्पत्ति होती है जो लाइन की प्रतिबाधा को घटाता है। यानी जब धारिता निग्लेक्ट होती है तो प्रतिघात भी निग्लेक्ट होगा। समझिए आगे होगा आप सभी को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है चौदह नंबर। अब बात आती है तार के निर्माण में निम्न में से कौन सा कुचालक प्रयोग नहीं होता है? प्लास्टिक, वार्निश फैब्रिक या पेपर या वुड मतलब लकड़ी।
तो जाहिर सी बात है लकड़ी उपयोग में नहीं ली जाएगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, TRANSMISSION लाइनों में बंडल कंडक्टर के लिए कौन सा कथन सही नहीं है? वोल्टेज ग्रेडियंट का नियंत्रण, कोरोना हानि में कमी, रेडियो इंटरफेरेंस में कमी, या संचार लाइनों के बढ़ने के साथ इंटरफेरेंस में बढ़ोतरी। बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा? तार के सॉरी TRANSMISSION लाइनों में बंडल कंडक्टर लिए के लिए कौन सा कथन सही नहीं है? यानी डी ऑप्शन हो जाएगा, संचार लाइनों के बढ़ने के साथ इंटरफेरेंस में बढ़ोतरी, ये कथन गलत है। यानी कंट्रोल ऑफ वोल्टेज ग्रेडियंट होता है, रिडक्शन इन कोरोना लॉस होता है, यानी कोरोना हानि में कमी होगी, और रिडक्शन इन रेडियो इंटरफेरेंस यानी रेडियो इंटरफेरेंस में कमी होगी। तो धन्यवाद दोस्तों आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आप सभी को यह टेस्ट अच्छा लगा हो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए आपके पास जितने व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप है उन सभी में। और इसी प्रकार से टेस्ट देखने के लिए daily Ajju education live YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए यूट्यूब पर, और आप फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं Ajju Education live search करके। और हमारा व्हाट्सएप चैनल भी न्यू बन चुका है जिसको आप फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी आपको पीडीएफ फाइल प्राप्त हो जाएगी, या टेलीग्राम ग्रुप को भी साथ में ज्वाइन रखिए। और इस टेस्ट का जो पीडीएफ फाइल है वो इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन के लिंक में गूगल ड्राइव का लिंक दिया गया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।